Welcome to Falcon Excel Academy. मैं हूं केवल वीजे और मैं आज आपको MS Excel 2021 में lecture नंबर 20 पढ़ाने जा रहा हूं। आज हम बात करेंगे इसमें Sort के बारे में, Filter के बारे में, Text To Column के बारे में, Flash Fill के बारे में, Remove duplicate के बारे में एंड Data Validation के बारे में। तो lecture स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह यही कहूँगा कि अगर आज की इस video से कुछ आप सीख पाएँ, कुछ आप न्यू लर्न कर पाएँ तो इस video को LIKE और SHARE ज़रूर कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture. सबसे पहले हम बात करेंगे Sort के बारे में कि अगर आपने यहाँ पे डाटा को Sort करना है, अगर आपने एक ही कॉलम को सिलेक्ट किया हुआ है, जैसे मैंने यहाँ पे एक कॉलम को यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है और उसको मैं इसको Sort करना चाह रहा हूँ, तो आपने यहाँ पे Sort पे क्लिक करना है। Sort पे क्लिक करने के बाद आपने कंटिन्यू विद करंट सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे और आप Sort पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे Sort पे ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद आपने यहाँ पे देखिए हमारे पास जो कैटेगरी है वो कौन सी है, रोल नंबर है, सेल वैल्यू हमारे पास है। उसके बाद यहाँ पे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट करना चाहते हैं या लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट करना चाहते हैं, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके क्लिक करेंगे, डाटा देखें बड़ी से छोटी वैल्यू की तरफ इसमें आ रहा है। और उसके बाद अगर आपके पास मल्टीपल कॉलम्स हैं, जैसे मैंने यहाँ पे तमाम डाटा को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं इसमें Sort पे, तो आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। Sort बाय में आपने सेलेक्ट करना है, जितने कॉलम्स आपने सेलेक्ट किए उन सबका रिकॉर्ड यहाँ पे इसमें आ रहा है। हम यहाँ पे नेम को Sort करना चाहते हैं और उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेल वैल्यू रहने दें। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे जी टू ए और ओके क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके पास यहाँ पे डाटा जी टू ए की तरफ आ रहा है। और इसी तरह से अगर आप Sort करना चाहते हैं कलर वाइज तो आपने Sort पे क्लिक करना है। Sort पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे इसमें नेम और उसके बाद जिसमें कलर अप्लाई होगा तो आपने वही कैटेगरी आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। और फिर उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं इसमें सेल कलर और सेल कलर सेलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे कलर को सिलेक्ट करना है। जैसे हम ग्रीन कलर को टॉप पे लाना चाहते हैं तो ऑन टॉप पे क्लिक करें। जैसे ओके क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके पास डाटा Sort होकर टॉप पर आ चुका है। तो इस तरह से भी हम डाटा को Sort कर सकते हैं। और दूसरी कमांड हम पढ़ने जा रहे हैं Filter अप्लाई करने के बारे में कि अगर आप यहाँ पे सिटी वाइज या उसके बाद आप इसमें सब्जेक्ट वाइज या name wise, roll number wise अगर आप डाटा को Sort करना चाहते हैं तो आपने हेडिंग को इस तरह सेलेक्ट कर लें या पूरे टेबल को आप सेलेक्ट करें और Filter पे क्लिक करें। जैसे हम Filter पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए आपका Filter यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप किसी एक नेम पे क्लिक करेंगे तो जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए उसी नेम का डाटा हमारे पास आ रहा है। इसको यहाँ से हम अनचेक करते हैं और उसके बाद हम करना चाहते हैं यहाँ पे राहिल और उसके बाद उमर का डाटा चेक करना चाहते हैं। ओके क्लिक करते हैं, देखिए राहिल और उमर का डाटा हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। अगर आपसे क्लियर करना चाहते हैं तो आप क्लियर पे क्लिक करें, सारा डाटा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा।
और उसके बाद अगर आप यहाँ पे Filter करना चाहते हैं कलर वाइज तो आपने यहाँ पे जैसे हम देखें हमने यहाँ Filter अप्लाई किया हुआ है और उसके बाद जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे Filter के ऊपर और उसके बाद आपने यहाँ पे Filter बाय कलर पे आना है। जैसे हम यहाँ पे येलो कलर पे क्लिक करते हैं तो डाटा येलो कलर वाला शो हो रहा है और उसके बाद Filter करना चाहते हैं यहाँ पे ग्रीन, तो ये ग्रीन कलर वाला डाटा हमारे पास शो हो रहा है। और उसके बाद तमाम डाटा को अगर हम यहाँ पे दोबारा शो करवाना चाहते हैं तो क्लियर Filter पे क्लिक करेंगे, Filter यहाँ पे सारे क्लियर हो जाएंगे और Filter पे क्लिक करके Filter को रिमूव भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कमांड में पढ़ने जा रहे हैं Text To Column के अगर आप यहाँ पे डाटा को यहाँ पे कॉलम से अलग अलग कॉलम में आप इसे पेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम Text To Column की कमांड का यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे एक न्यू शीट क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ से हम इसका जूम बढ़ा लेते हैं। जूम बढ़ाने के बाद फ़र्ज़ कीजिए मैंने यहाँ पे कोई भी नंबर यहाँ पे टाइप किए हुए हैं, जैसे one two three four five six seven. अब उसके बाद मैं नंबर्स को अलग अलग कॉलम में यहाँ पे शो करवाना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैंने क्या करना है कि सबसे पहले मैंने यहाँ पे इस कॉलम में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद Text To Column पे हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, convert to convert text to column. और उसके बाद आपने फिक्स विड्थ पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने डाटा प्रीव्यू के अंदर हर नंबर के दरमियान आपने ऐसे क्लिक करते जाना है। तो जितने नंबर्स हैं उतने आप क्लिक करते जाएं और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें एंड जैसे हम यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके तमाम नंबर्स अलग-अलग से कॉलम में यहाँ पे शो हो रहे हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड में हम बात करेंगे इसमें Flash Fill के बारे में। Flash Fill की कमांड हम इसलिए यूज़ करते हैं कि अगर आपने यहाँ पे कोई भी डाटा अगर राइट किया हुआ है, जैसे फर्स्ट नेम है और लास्ट नेम है, और हम फर्स्ट और लास्ट नेम को अलग-अलग करना चाहते हैं, या आपके पास डेट है, डेट में से आपने मंथ को ईयर को आपने अगर अलग-अलग करना है तो आप सिर्फ चंद एक क्लिक्स की मदद से आप डाटा को सेपरेट कर सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे कुछ डाटा राइट कर लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया, फ़र्ज़ कीजिए कि मैंने यहाँ पे अली रज़ा कर लिया, फिर मैंने यहाँ पे राशिद अली कर लिया, फिर मैंने यहाँ पे माजिद, माजिद अली कर लिया, या माजिद खान हम कर लेते हैं यहाँ पे। और उसके बाद मैं यहाँ पे अनिल कुमार कर लेता हूँ, उसके बाद साजन, साजन कुमार कर लेता हूँ, और उसके बाद गोपाल दास कर लेता हूँ, और उसके बाद यहाँ पे कर लेता हूँ नदीम फ़हीम कर लेता हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कुछ नाम ऐड किए हुए हैं। यहाँ पे डबल क्लिक करें ताकि ऑटो फिट टू कॉलम हो जाए हमारे पास। और उसके बाद यहाँ पे हम चाहते हैं कि ये जो हमारे पास फर्स्ट नेम आ रहा है ये अलग हो जाए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया अली, और जैसे मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा तो ये देखिए अली मैंने यहाँ पे राइट कर लिया। और जैसे मैं Flash Fill पे क्लिक करूँगा तो देखिए एक्सेल फ़ौरन से समझ गया कि ये फर्स्ट नेम यहाँ पे लिखना चाह रहा है।
तो देखिए यहाँ पे जितने भी फर्स्ट नेम इसमें आ रहे हैं, जैसे अली है, राशिद है, माजिद है, अनिल है, तो अली, राशिद, माजिद और अनिल देखिए यहाँ पे अलग-अलग हो चुके हैं। अगर आप यहाँ पे लास्ट नेम लेते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया इसमें रज़ा, और उसके बाद फिर आप नीचे क्लिक करेंगे और Flash Fill पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके पास अली, रज़ा, राशिद, अली, माजिद खान, अनिल कुमार, ये अलग-अलग हमारे पास ऐड हो चुके हैं। तो यहाँ पे राइट क्लिक करके हम इसको डिलीट कर लेते हैं। तो आप देखिए हमारे पास यहाँ पे ये दोनों नाम सेपरेट हो चुके हैं। इस तरह अगर आपने यहाँ पे कोई डेट लिखी हुई, जैसे मैंने जून 2 और 2021 मैंने कर लिया, और यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसको जैसे हम ड्रैग करते हैं तो ये देखिए डेट यहाँ पे हमारे पास चेंज हो रही है। अब इस तरह से अगर हम यहाँ पे ईयर्स को अलग करना चाहते हैं तो 2021 हम टाइप करते हैं और जैसे Flash Fill पे क्लिक करते हैं 2021 आ गया। अगर हम यहाँ पे 2 टाइप करते हैं और Flash Fill पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये सारी डेट अलग से आ गई। अगर हम यहाँ पे 6 टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं और Flash Fill पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए सारे हमारे पास यहाँ पे मंथ अलग से आ चुके हैं। तो इस तरह से भी हम डाटा को यहाँ पे सेपरेट कर सकते हैं। और नेक्स्ट कमांड में हम पढ़ने जा रहे हैं कि हम डुप्लीकेट को किस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो नेक्स्ट शीट के ऊपर मैंने कुछ नेम यहाँ पे राइट किए हुए हैं, इसमें कुछ नाम ऐसे हैं जो दो मरतबा रिपीट हुए हैं, जैसे कि अली रज़ा है और काशिफ है। वैल्यू देखिए हमने इसको सेलेक्ट करना है पहले, सेलेक्ट करने के बाद conditional formatting, highlight tool and duplicate value. तो आप देखिए जो जो डुप्लीकेट वैल्यूज़ होगी वो यहाँ पे हाईलाइट हो चुकी हैं। अब हम चाहते हैं कि डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ से रिमूव हो जाए, तो इन तमाम डाटा को आप सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद आपने इसमें आना है डाटा पे और Remove duplicate पे हम क्लिक करते हैं। और उस पर देखिए आपके पास कॉलम ए है, बी है, जो भी कॉलम है उसको आपने सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद जैसे मौके पर क्लिक करेंगे तो आप देखिए आपके पास जो 2 डुप्लीकेट वैल्यूज़ थी वो दोनों रिमूव हो चुकी हैं और बाकी आपके पास जितनी वैल्यूज़ हैं वो सारी यूनिक हैं। तो इस तरह से आप डुप्लीकेट वैल्यू को फाइंड करके रिमूव भी करवा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें Data Validation के बारे में कि Data Validation आपने किस तरह से अप्लाई करनी है। तो यहाँ पे एक न्यू शीट क्रिएट हम करते हैं और उसके बाद यहाँ पे इसका हम जूम बड़ा कर लेते हैं। तो फ़र्ज़ कीजिए कि मैंने यहाँ पे कुछ डाटा राइट करना है और Data Validation एक वसी टॉपिक है जिसके बारे में आगे चलकर मैं एडवांस में Step By Step आपको पढ़ाता रहूँगा। तो अभी सिर्फ Data Validation का बेसिक का यूज़ हम पढ़ रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया नेम और उसके बाद मैं किसी भी आइटम के यहाँ पे प्राइस राइट करना चाहता हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास जितने भी आइटम हैं उनके प्राइस 100 और 200 के दरमियान है, ना 100 से कम है ना 200 से ज़्यादा है। हम ये चाहते हैं कि 100 से कम अगर कोई वैल्यू लिखे तब भी कंप्यूटर एरर दे, अगर 200 से अबव कोई वैल्यू लिखे तब भी कंप्यूटर एरर दे। तो इसके लिए हमने क्या करना है कि इन तमाम सेल्स को हमने सेलेक्ट करना है जहां पर हमने ये वैल्यूज़ ऐड करनी है। बेशक आप पूरे कॉलम को आप सेलेक्ट कर लें और फिर उसके बाद आप क्लिक करेंगे Data Validation पे, और जैसे हम Data Validation पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस आ रही हैं। आपने Data Validation पे क्लिक करना है और आपके सामने Data Validation का ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। आपने सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अलाउ में आकर आपने होल नंबर पे आना है। होल नंबर पे क्लिक करके आपने यहाँ पे बिटवीन दो के दरमियान, यानी आपने यहाँ पे मिनिमम वैल्यू हमारे पास 100 है और मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास 200 है।
और उसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करते हैं इसमें एरर पे, और उसके बाद अगर जो भी वैल्यू हमारे पास है वो 100 से कम और 200 से अबव चली जाए तो वो एरर है। एरर कौन सा? स्टॉप आ जाए। और उसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम टाइप करते हैं जैसे 100 या 101, 150, 199 एंड 200। अब जैसे 201 हम टाइप करेंगे, 202 टाइप करेंगे तो कंप्यूटर यहाँ पे एरर दे रहा है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे 100 टाइप करते हैं और 99.99 भी दर्ज करेंगे तब भी कंप्यूटर एरर देगा। 85 टाइप करेंगे तब भी कंप्यूटर एरर देगा। 4500 टाइप करेंगे तब भी कंप्यूटर एरर देगा। अगर आप इस वैलिडेशन को रिमूव करना चाहते हैं तो आपने होम पे आना है। होम पे क्लिक करने के बाद फाइंड पे आना है और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे Data Validation पे, तो कंप्यूटर में बता दिया कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपकी Data Validation अप्लाई हुई है। अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो फिर उसके बाद आपने डाटा पे आना है। डाटा पे क्लिक करने के बाद Data Validation पे हम आएंगे और उसके बाद आपने क्लिक करना है क्लियर पे और उसके बाद आप ओके पे क्लिक करेंगे। अब आप जो भी वैल्यू टाइप करेंगे वो वैल्यू आपकी यहाँ पे ऐड हो जाएगी ऑटोमेटिकली। जैसे मैंने यहाँ पे ये वैल्यू टाइप की, अब देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो रही है। तो ये था मेरा आज का lecture जिसमें मैंने आपको पढ़ाया कि किस तरह से डाटा को हम Sort कर सकते हैं, Filter अप्लाई कर सकते हैं, Text To Column किस तरह से हमने करना है, Flash Fill का यूज़ हमने कैसे करना है, डुप्लीकेट को कैसे रिमूव करना है एंड Data Validation का इस्तेमाल हमने किस तरह से करना है। उम्मीद है आज के इस lecture में बहुत कुछ न्यू सीखने को मिला होगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट lecture में, तब तक के लिए गुड बाय।